वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु।
मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, हमारी इस विशिष्ट श्रृंखला में इन दिनों हम चर्चा कर रहे हैं ज्योतिष के एक बहुत ही महत्वपूर्ण योग, जिसको नाम दिया गया है चांडाल योग। आप इसके नाम पर मत जाइए, क्योंकि जैसे ही आप इसका नाम सुनेंगे आपको लगेगा कि ये एक नकारात्मक परिणाम देने वाला योग है। परंतु साथियों, ज्योतिष में कभी भी कोई भी युति केवल और केवल नकारात्मक परिणाम कभी भी नहीं देती है। आज हम चर्चा करेंगे कि तुला लग्न की जन्म पत्रिका में किस भाव में कहां पर बैठ करके गुरु और राहु की युति चांडाल योग का निर्माण करके किस प्रकार का परिणाम आपको प्रदान करती है। यदि आपका लग्न कोई और है तो यहां आई बटन में हम उसका भी लिंक दे रहे हैं, आप अपने लग्न से संबंधित एपिसोड जाकर के देख सकते हैं। साथियों, इस पर हम चर्चा करें इससे पहले एक बेहद जरूरी सूचना कि हम हमारे प्रत्येक एपिसोड के अंत में किसी न किसी जातक के प्रश्न का उत्तर देते हैं और ये प्रश्न हमें प्राप्त होता है आप लोगों के ही द्वारा YouTube comment के माध्यम से। जब भी आपको अपना कमेंट लिखना हो, कोई प्रश्न पूछना हो, तो उससे ठीक पहले हैशटैग AcharyaChandrakant इस शब्द का प्रयोग जरूर करें और जिस प्रकार से ये आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है उसी प्रकार से करें। काफी जातक जो हैं वो इसको गलत ढंग से इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद में आप अपना प्रश्न लिखिए, कोई भी एक प्रश्न पूछिए और साथ ही अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ जरूर लिखें। तो साथियों, आइए बिना किसी देरी किए तुला लग्न की जन्म पत्रिका में चांडाल योग की चर्चा करें। साथियों, तुला लग्न, ये जो जन्म पत्रिका आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये तुला लग्न की जन्म पत्रिका है। 7 नंबर से प्रारंभ हो रही है। लग्न में 7 नंबर का अंक लिखा है। लग्नेश इस जन्म पत्रिका में बनते हैं शुक्र देव और तृतीयेश, क्योंकि गुरु की महत्वपूर्ण भूमिका है चांडाल योग में, इस जन्म पत्रिका में तृतीयेश और षष्ठेश ये दोनों अर्थात तो तृतीय भाव और छठे भाव के मालिक हो गए हैं गुरुदेव।
तो लग्न से प्रारंभ कर लेते हैं। यदि गुरु और राहु की युति लग्न में ही, तुला लग्न में यदि विराजमान है, तो ऐसी स्थिति में राहु अपने मित्र की राशि में है, इस कारण से वो यहां पर शुभ नहीं बल्कि अति शुभ परिणाम प्रदान करेंगे। जब जब इस व्यक्ति को राहु की दशा या अंतर्दशा आएगी तो ऐसे व्यक्ति को सातों सुख जरूर मिलेंगे। परंतु इसके ठीक विपरीत जब भी गुरु की दशा या अंतर्दशा आएगी उसको हेल्थ प्रॉब्लम होना शुरू होगी। ऐसा व्यक्ति जो है वो धर्म के क्षेत्र से कहीं ना कहीं आय जरूर अर्जित करता है और इसकी तर्क शक्ति बहुत ही विलक्षण होती है। द्वितीय भाव जो कि धन या कुटुंब का भाव है, यदि यहां पर गुरु और राहु की युति है, राहु यहां पर हो गए नीच राशि के, ऐसा व्यक्ति अपने परिवार से सदैव दूर ही रहता है। कारण चाहे कुछ भी हो, उसको अपने भाई बंधुओं से दूर रहने का ही मौका हमेशा मिलता रहता है। साथ ही धन की जो एक साइकिल होती है वो हमेशा गड़बड़ रहती है। एक संतुलन जो होना चाहिए कि हाँ, आपकी जो आय है उससे कम आपके खर्चे हों, तो इसको एक ठीक साइकिल माना गया है। परंतु कई बार इनके पास आय ज्यादा हो जाएगी तो उससे भी ज्यादा व्यय हो जाएंगे। इस प्रकार से इनका अर्थशास्त्र यहाँ पर सीधे तौर पर गड़बड़ होता नजर आ रहा है, जिसको कि यदि हम कहें कि जो धन का घड़ा है उसमें एक परमानेंट रूप से उसकी तली में छिद्र हो गया। अब ऐसे घड़े को आप चाहे जितना ही भरें उसमें से धन निरंतर रिसता ही रहता है। साथियों, गुरु और राहु की ये युति यदि तृतीय भाव में विराजमान है तो ऐसे व्यक्तियों को अपने मित्रों, अपने सगे भाइयों, अपने परिजनों, इनसे कभी भी भूल कर भी धन का लेन देन नहीं करना चाहिए। यदि आपको उन्हें अपना दुश्मन बनाना है तो आप उनकी मदद करिए, उनको पैसे उधार दे दीजिए, फिर देखिए कि जो आपको गाय की शक्ल में नजर आ रहे हैं वो कैसे शेर का रूप धारण कर लेते हैं। साथियों, कड़ी मेहनत से कमाया हुआ धन इनसे इनके मित्र परिजन चुटकियों में इनसे धन लेकर के जा सकते हैं और फिर कभी भी वो धन वापस देने का नाम नहीं लेंगे। इसलिए सावधानी में ही आपकी भलाई होगी। चतुर्थ भाव, यदि चतुर्थ भाव में गुरु और राहु की ये युति विराजमान है, गुरु यहां पर नीच राशि के मकर में विराजमान हो गए, ऐसे व्यक्ति को अपनी माताजी से संबंधित सदैव, उनके हेल्थ से संबंधित सदैव ही चिंता बनी ही रहती है। ऐसे व्यक्ति को राहु घर बहुत कम उम्र में स्वयं के घर का मालिक जरूर बना देगा, परंतु जैसे ही वो उस घर में जाता है उसको मानसिक तनाव की स्थितियां निरंतर चालू रहती है। ऐसा व्यक्ति जो है वो कभी भी अनुशासित नहीं रह पाता। नियम पालन करने को लेकर के इसको बहुत ज्यादा एलर्जी होती है। जहां पर भी कड़ा अनुशासन या नियम हो वहां से ये भाग खड़ा होता है। साथियों, पंचम भाव, यदि पंचम भाव में गुरु और राहु की ये युति है तो राहु यहां पर शुभ परिणाम देगा। केवल राहु की वजह से ये व्यक्ति उच्च शिक्षित होगा, उच्च डिग्री हासिल करेगा, बड़े विश्वविद्यालय किसी बड़े कॉलेज की डिग्री इसके पास में अवश्य ही रहेगी। परंतु गुरु यहां पर इनके प्रेम संबंधों में असफलता का कारण बनेगा। संतान या तो होती नहीं है या जो संतान है वो आपको केवल दुख देने के लिए ही उत्पन्न हुई है, ऐसा अनुभव यहां पर चांडाल योग करवाता है। साथियों, छठा भाव, यदि यहां पर गुरु और राहु की युति है, चांडाल योग यदि निर्मित हो रहा है तो ये बहुत ही सुखद अनुभव देगा। यहां पर राजयोग का ये कारण बनेगा। ऐसा व्यक्ति कम उम्र में ही ऐसे डिसीजन ले लेता है कि उसका भविष्य एकदम सुरक्षित हो जाता है, निवेश के दृष्टिकोण से भी, आर्थिक दृष्टिकोण से भी, सामाजिक दृष्टिकोण से भी। स्व अनुशासन में ऐसा व्यक्ति रहना पसंद करता है और कोर्ट केस में ऐसे व्यक्ति को सदैव विजयश्री हासिल होती है। साथियों, यदि यही युति सप्तम भाव, जो कि मैरिज, रिलेशनशिप, शादी का भाव है, यदि यहां पर हो तो दाम्पत्य में खटास जरूर होती है और खटास इतनी बढ़ जाती है, हालांकि वो खटास बाद में मिठास में जरूर बदलेगी, परंतु खुशियों की बात अलग है। यदि इनका दाम्पत्य जीवन सामान्य या औसत भी, एवरेज भी यदि हो जाए तो वो ही इनके लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। पार्टनरशिप में कार्य इनको कभी बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, गलती से भी पार्टनरशिप व्यापार में नहीं करनी चाहिए। ये निजी व्यापार करते हुए यदि स्वयं अकेले रहते हैं, किसी को पार्टनर नहीं बनाते हैं, तो ये तरक्की जरूर करेंगे। साथियों, यदि ये युति अष्टम भाव में विराजमान है तो ऐसा व्यक्ति अपनी बीमारी का, या तो हो सकता है कि उसको अपने शरीर की किसी बीमारी का पता ही ना चले और एकदम से पता चले जब वो बीमारी बहुत ज्यादा प्रतिशत में बढ़ चुकी है, या फिर इस स्वयं की मेंटलिटी ऐसी होती है कि ये अपनी बीमारी छुपाने का ही कार्य करता है और जब वो बीमारी बढ़ जाती है, जब जान पर बनाती है, तब फिर इनको गंभीर संकट का सामना करना पड़ सकता है। अपने ही किसी विश्वस्त कर्मचारी से इनको बड़ा धोखा अवश्य मिलता है।
साथियों, यदि गुरु और राहु की ये युति, ये चांडाल योग नवम भाव, भाग्य भाव में यदि विराजमान है तो ऐसे व्यक्ति का भाग्य उदय विवाह के पश्चात ही होगा, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं होगा। और विवाह के पश्चात भी तब होगा यदि ये पूर्ण रूप से किसी विद्वान से ठीक से वैदिक रीति से कुंडली मिलान करके विवाह करते हैं तो सफलता इनको देरी से मिलेगी। परंतु यहां पर सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यह है कि इनको जब सफलता मिलेगी तो ये सारी कसर एक साथ में निकाल देंगे। जो इनसे बहुत आगे हैं उनको भी ये पछाड़ने का कार्य कर देंगे। साथियों, यदि कर्म भाव में गुरु और राहु की ये युति है तो ऐसे व्यक्ति को सरकारी कार्यों में सदैव देरी का सामना करना पड़ता है। जहां पर सरकार का नाम आ गया वो इनका कार्य कभी भी पूरा नहीं होगा। जो कार्य 3 दिन में पूरा हो जाना चाहिए वो इनका 30 दिनों में भी पूरा नहीं होगा। इनके बारे में लोगों को बहुत जल्दी गलतफहमियां हो जाती है। ये सबकी मदद करने के लिए तत्पर तो रहते हैं, पर जिस जिसकी ये मदद करते रहते हैं उनको लगता है कि ये तो एक टेकिंग फॉर ग्रांटेड है। किसी न किसी प्रकार की एलर्जी या संक्रामक रोग भी इनको घेर सकता है। साथियों, बात लाभ भाव की, यदि यहां पर गुरु और राहु की युति है तो ऐसे व्यक्ति को एक सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। जहां पर भी वो लेन देन करते हैं कभी भी विश्वास किसी पर भी न करें, किसी को तो छोड़िए, स्वयं पर भी विश्वास मत करिए। जो भी लेन देन की बात है उसको पूर्ण रूप से लिखित में अवश्य करें, क्योंकि जैसे ही फल प्राप्ति की बात आएगी आपके अपने ही लोग आपके शत्रु बन जाएंगे। आपकी बचत जो कि आप अपने खून पसीने की कमाई से संचित कर रहे हैं, उसको आपका ही कोई विश्वस्त व्यक्ति आपको ठग करके ले जा सकता है। ऐसे व्यक्ति को व्यापार न करे तो बेहतर रहेगा, नौकरी करे तो ज्यादा श्रेष्ठ रहेगा। साथियों, यदि गुरु और राहु की ये युति तुला लग्न के 12th house, द्वादश भाव, व्यय भाव में यदि है तो ऐसे व्यक्ति को चिंता, अवसाद, जिसको कि डिप्रेशन भी कह सकते हैं, वो नियमित रूप से घेरता है। 30 वर्ष की उम्र के बाद तो खास तौर पर नींद कम आने की समस्या इनको रहती है। दिन में इनको नींद आएगी, रात में इनको कार्य करने की इच्छा होगी और जन्म स्थान से बहुत दूर जाकर के इनको, या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो विदेश में कोई बड़ा मेजर धोखा मिलने का आसार उत्पन्न होता है। तो साथियों, आज हमने चर्चा की तुला लग्न की, उसमें बनने वाले चांडाल योग की, विभिन्न भावों की।
आइए साथियों, अब हम बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की ओर। आज हमने कमेंट शामिल किया है शिवानी जी का, जो कि उन्होंने लिखा है सरूरपुर उत्तर प्रदेश से। 2 वर्ष से अधिक समय आपके विवाह को हो चुका है, परंतु संतान सुख अभी तक आपको प्राप्त नहीं हो पाया है। संतान सुख आपको अवश्य मिलेगा। पंचमेश आपकी जन्म पत्रिका में शुक्र है, जो कि त्रिक भाव में जाने के कारण देरी का कार्य कर रहा है। मई 2022 के बाद में आपको अवश्य ही संतान प्राप्ति होगी। आप पति और पत्नी दोनों तुलसी के पौधे में नियमित रूप से जल समर्पित करें, सुबह स्नान आदि करके। दोनों को करना है ये कार्य, किसी एक को नहीं। तो साथियों, अब आज का बेहद ही आसान सा प्रश्न। आज हमने चर्चा की तुला लग्न की। तुला लग्न की जन्म पत्रिका में तृतीयेश अर्थात तृतीय भाव का स्वामी कौन सा ग्रह होता है? साथियों, आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।